Hello friend, my name is Tabish Khan. आप देख रहे हैं हमारा channel SKill India with Tabish. Small easy information professional technology से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज का हमारा जो टॉपिक है word of mouth. चलिए let's see start करते हैं definition. Word of mouth marketing advertising strategy. A great deal of research find that word of mouth is more effective than other types of marketing, whether compared to traditional advertising media, mention or promotional event. Word of mouth is more useful in creating new users and customer. Word of mouth advertising WOM, W M WOM, इसे शॉर्ट फॉर्म में WOM भी कहते हैं। Advertising also called word of mouth marketing. जो टाइटल्स के जो ऊपर दिए हुआ आप हेडिंग के ऊपर देख सकते हैं, word of mouth marketing advertising strategies. जो तीनों शब्द हैं, जो तीनों वर्ड्स हैं, उनको एक ही उसका जो डेफिनेशन है, जो भी उसका जो निष्कर्ष निकल रहा है सोल्यूशन, वो तीनों का एक ही है। तो अभी हम आपको एक और डेफिनेशन जो इसकी है वो भी बता देते हैं कि जो नेक्स्ट डेफिनेशन है वो क्या है। Word of mouth WOM communication means that information transmission of idea. Clear हो गया आपका। सेकंड, uh, इसके जो नीचे दिया हुआ है सेंडर एंड रिसीवर। सेंडर वो होता है जिसके द्वारा इंफॉर्मेशन दी जाती है और रिसीवर वो होता है जिसके द्वारा इंफॉर्मेशन को लिया जाता है। इसके बेनिफिट्स क्या हैं? इंक्रीज ऑफ कॉन्फिडेंस। इसमें जो कस्टमर होता है उसका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो इंक्रीज हो जाता है, यानी बढ़ता है। जो कस्टमर का प्रोडक्ट के प्रति, कंपनी के प्रति, ब्रांड के प्रति जो भी एक विश्वास होता है वो आसानी से इंक्रीज हो जाता है, उसको इंक्रीज ऑफ कॉन्फिडेंस कहते हैं। सेकंड लाइन जो इसमें दिया हुआ है लेस टाइम स्पेंड सर्च। जो भी कस्टमर है वो आपकी शॉप पर आता है, मॉल्स में जाता है, कहीं पर भी शॉपिंग करने जाता है, तो उसमें जो टाइमिंग होता है वो कम हो जाता है, यानी कि वो प्रोडक्ट को पहले से सोच के आता है कि कौन सा प्रोडक्ट हमको लेना है, तो उस प्रोडक्ट को वो आसानी से सर्च कर लेता है। उसमें उसको प्रोडक्ट को छांटने में और ढूँढने में और ख़रीदने में, बाय करने में उसको ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं होता है। थर्ड लाइन है रिलेशनशिप स्ट्रांग। उसका जो कस्टमर का रिलेशन है वो इसमें स्ट्रांग होता है। है उसको आप जो है ना अपने एग्ज़ाम में यूज़ कर सकते हो, और कहीं पे भी एग्ज़ाम होता है उसके रिलेटेड कहीं पे भी क्वेश्चन पूछा जाता है उसके रिगार्डिंग आपको उस जो डेफिनेशन है उसको आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको डेफिनेशन से ज़्यादा पॉइंट क्लियर नहीं होते हैं। तो उसके रिगार्डिंग मैं आपको हिंदी में बताना चाहूँगा कि word of mouth होता क्या है। जैसे कि आपने फ्रेंड देखा होगा कि एक स्टोर्स है, शॉप है या फिर रिटेलर की शॉप है जो जनरल स्टोर्स है, उस टाइप के स्टोर्स हैं। आपने देखा कि वहाँ पे जो है ना किसी कस्टमर को शूज़ लेने के लिए कोई कस्टमर आता है। जनरली जनरली जब कस्टमर शूज़ लेने के लिए आया तो उसमें क्या होता है कि एक कस्टमर होता है, सिंगल कस्टमर होता है, लेकिन वो एक कस्टमर भी, जैसे कि मैं आपको पहले के वीडियो में बता चुका हूँ कि जो कस्टमर होता है वो किंग होता है एक रिटेलर के लिए या फिर बिजनेस के लिए। हर कस्टमर की एक जो सिंगल कस्टमर भी है उसकी भी वैल्यू बहुत ज़्यादा मानी जाती है एज ए रिटेल स्टोर्स के अंदर और शॉप के अंदर। जितना भी मार्केट है, बिजनेस है, पूरा बिजनेस कस्टमर के ऊपर ही डिपेंड है। आप देख लीजिए सी एस ए से लेके सी एस ए हो, टीम लीडर हो, floor manager, S M, retail stores manager या फिर कंपनी का ऑनर ही क्यों ना हो, सबका जो है ना बिजनेस एक कस्टमर के ऊपर ही टिका होता है। अगर कस्टमर ही ना हो तो फिर किसी का भी जो है ना, किसी की भी जॉब आसानी से चली जाएगी, क्योंकि एक कस्टमर बहुत ज़्यादा मेजर करता है। तो आपको हम बताना चाहेंगे कस्टमर से हम रिश्ते कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। जैसे आपकी शॉप पे कोई कस्टमर आता है तो आप जो है ना अपने कस्टमर पे अच्छे से ध्यान दीजिए। उसको प्राइस, जो आपका प्रोडक्ट का आपने प्राइस रखा है वो कस्टमर के इनकम लेवल के हिसाब से सूटेबल होना चाहिए। प्रोडक्ट की क्वालिटी, जो कस्टमर प्रोडक्ट लेने आया है उस चाहे कितनी भी कीमत का क्यों ना हो, सस्ता हो, उसकी रेट ज़्यादा हो, लेकिन उसकी प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी कस्टमर को देना चाहिए। Price, product quality and customer service. हमारे जो कस्टमर है, जो भी कस्टमर आया है आपकी शॉप के पास, उसको जो है ना आप चाहे वो प्रोडक्ट ले या ना ले, लेकिन आपको उसको सर्विस अच्छे से देना है। आपको नहीं पता है कि वो प्रोडक्ट को परचेस कर ही लेगा, क्योंकि एक भी कस्टमर आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे कि हमारे जो स्टोर्स हैं, जो शॉप्स हैं, वहाँ पे कहा जाता है कि कस्टमर जो है ना भगवान होता है। तो आपको अपने भगवान को जो है ना कभी भी नाराज़ नहीं करना है। तो फिर आपको अब इसमें क्या होता है, एक कस्टमर आया, ठीक है, उसने वहाँ से शूज़ ख़रीदा, फिर वो जाके अपना जो एरिया होता है, सिटीज़ होती हैं, मोहल्ले होते हैं, उसमें जो छोटे छोटे एरियाज़ होते हैं वहाँ पे जाके वो बताते हैं कि भाई मैं इस शॉप से जो है ना इस शूज़ को लेके आया, वो शूज़ की जो शॉप है ना वो बहुत अच्छी है। तो क्या होता है कि वो एक बंदा जो है ना जाके दो बंदों को बताता है, फिर वो दो बंदे आके आपके स्टोर्स में आके उस प्रोडक्ट को या फिर आपकी शॉप को देखने के लिए आते हैं कि आपकी शॉप में स्टोर के अंदर वो प्रोडक्ट कैसा बिक रहा है। तो फिर जब वो वहाँ पे आए और आके उन्होंने देखा आपकी सर्विस और ही अच्छी है, तो वो दो जाके बताते हैं, फिर वो दो जो है ना कन्वर्ट हो जाते हैं बीस में जाके। तो ऐसे करके आपकी सेल बढ़ती जाती है। वर्ड इसी को कहते हैं word of mouth. इसमें क्या होता है, मुंह के द्वारा जो कस्टमर है वो दूसरे कस्टमर को मुंह के द्वारा जाके चीज़ें बताता है। जो भी उसके साथ में स्टोर के अंदर जो भी उसको अच्छा लगता है वो चीज़ें जाके वो जाके वहाँ पे बताता है कस्टमर को। उससे क्या होता है, जो जनरल कम्युनिकेशन है, जो सोशल कम्युनिकेशन है वो बढ़ता है। उससे क्या होता है, कम्युनिकेशन के थ्रू, हमारी सर्विस के थ्रू जो एक कस्टमर है वो और बहुत सारे कस्टमर को प्रोडक्ट के बारे में बताता है, जिससे कि हमारी सेल इंक्रीज़ होती है। इसमें जो कस्टमर है जो आपकी प्रोडक्ट की जानकारी जो है ना दूसरे कस्टमर को और अपने फ्रेंड्स को, कस्टमर को दे रहा है, तो इन दोनों में क्या होगा, जो इन्फॉर्मेशन दे रहा है वो कहलाएगा सेंडर, और जिसको इन्फॉर्मेशन मिल रही है वो रिसीवर कहलाएगा। फिर वो दूसरे को जाके इन्फॉर्मेशन देता है, फिर वो जो लेता है इन्फॉर्मेशन वो रिसीवर कहलाता है। लेकिन इसमें दो टाइप की सेलिंग होती है, एक होता है निगेटिव कस्टमर, एक होता है पॉजिटिव कस्टमर। निगेटिव कस्टमर वो होता है जिसमें कि जैसे कि आपकी शॉप पे कोई कस्टमर आया, आपने उससे अच्छे से बात नहीं करी, आपने अच्छा से उसको प्रोडक्ट नहीं दिखाया, तो क्या हुआ, उसके जो माइंड है, दिमाग है उसका, उसके अंदर आपके प्रति, आपकी शॉप के प्रति, आपके जो मार्केट है, जो मॉल्स हैं, स्टोर हैं, उनके प्रति उसकी जो है ना बिहेवियर निगेटिव हो जाता है। वो आपकी शॉप की जो है ना अच्छा ही नहीं करता है। अब मान लीजिए आपकी कस्टमर जो है ना आपकी शॉप पे कोई सामान लेने के लिए आ रहा है और रास्ते में अगर बाई चांस उसको जो है ना ऑन रोड वो कस्टमर मिल जाता है, सेकंड कस्टमर, तो क्या करता है वो उसको बता देता है कि भाई उस शॉप पे मत जाना, वो शॉप का जो ऑनर है वो अच्छा नहीं है और वहाँ पे प्रोडक्ट भी अच्छे नहीं है। तो क्या होता है, आपकी वो सेल कट जाती है वहाँ पर, वो कस्टमर वहाँ से दूसरी शॉप पे चला जाता है। तो इससे क्या हुआ, ये एक निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। इसके बाद दूसरा होता है पॉजिटिव इम्पैक्ट। इस पॉजिटिव इम्पैक्ट के लिए ही हमें काम करना है। सारे स्टोर्स, जितने भी स्टोर्स मैनेजर हैं, स्टोर्स हैं, शॉपकीपर हैं, सबको इसी के बेस पे ही काम करना है। पॉजिटिव कस्टमर, पॉजिटिव कस्टमर हमारा कहाँ से आएगा, कैसे बनेगा, वो ऐसे बनेगा कि आपको अपने जो भी कस्टमर आ रहा है उसको अच्छी सर्विस देना है, अच्छे से बैठाना है, पानी जो भी उसको ग्रीटिंग है वो सब करना है, उसके साथ विश करना है, विश करना है, ग्रीटिंग करनी है और फॉर्मल ड्रेस में रहना है और एंग्री बिहेवियर नहीं रखना है, कतई भी उससे जो है ना गुस्सा नहीं करना है, आराम से आपको उस कस्टमर के साथ बात करनी है। और ये अपने प्रोडक्ट्स में जो भी आपको डिस्काउंट है, जो भी स्कीम है, वो उसको जो कस्टमर है उसको आसानी से बताना है और जो भी आपके रिटर्न पॉलिसी, एक्सचेंज पॉलिसीज़ हैं, उन सबको बताना है, ताकि वो कस्टमर जो है ना आपकी जितनी भी सर्विस है ना उससे क्लियर हो, उसके दिमाग में सारी इन्फॉर्मेशन क्लियर हो जाए। तो इससे क्या होता है, हमारे और कस्टमर के बीच में, जो रिटेलर और कस्टमर के बीच में रिश्ते स्ट्रांग होते हैं, तो वो कस्टमर जाके और कस्टमर को लेके आता है। इससे क्या होता है कि हमारी सेल इंक्रीज़ होती है। तो इसी को कहते हैं पॉजिटिव कस्टमर। तो फ्रेंड, एक और अच्छा सा उदाहरण मैं आपको बताना चाहूँगा। जैसे कि आपने देखा होगा इंश्योरेंस कंपनीज होती है, तो इंश्योरेंस कंपनीज में क्या होता है कि इंश्योरेंस बेचने के लिए एजेंट को हायर किया जाता है। एजेंट, एजेंट क्या होते हैं, कार्यकर्ता। वो एजेंट जाते हैं, घर घर जाते हैं। आपने एक और ऑप्शन देखा होगा D to D, door to door sales, जिसमें क्या होता है घर घरों जाके सेल की जाती है। तो इसमें भी क्या होता है, word of mouth का यूज़ होता है, मुंह के द्वारा किसी कस्टमर को प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन दी जाती है। तो इसमें जो एजेंट होता है वो कस्टमर को अपने जो इंश्योरेंस एजेंट हैं उनको जाके अपने प्रोडक्ट की जानकारी देते हैं और वो प्रोडक्ट आसानी से परचेस कर लेते हैं। इसी प्रक्रिया को कहते हैं word of mouth. तो फ्रेंड, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल।